पहले तो ताने देते थे अब बोलते हैं बहु आरती जाएगी दूसरी साधी हुए चार साल हो गया और मालूम भी नहीं चरा के चार साल कहां हो गया और सब कुछ अच्छा चड़ रहा है बिल्कुल से कितना दिन पहले साधी हुए ते कि वहां पर बस डेड़ सार रहे हैं कुछ भी नहीं दारूपी के डोलता था जी और देखिए इतनी सुन्दर लड़की को और इनको लच्मी जैसी लड़की को वह घर से निकाल दिया और कापी कुछ जेली हुई है इनके जिंदिगी में कापी उतार चड़ा आई हुई है और और ऐसी महिला को दर-दर की ठोकरे खानी पड़िये यहां तक पहुंचने के लिए जब वीडियो बनाती होंगी गाउं के समाज के लोग भी काफी कुछ कुछ कुमेंट करते होंगी समाज की लोग तो यहीं बोलते हैं वहां से बख्के आ गई अब यहां से भी जाएगी मत कोई किसी के बारे में नहीं है जो बोलना बोलते हैं वो बोलते हैं उनका वो सोचते हैं कि हमारे बोलने से इनको थोड़ा दुख पहुंचेगा तो उनको खुशी मिलेगी अच्छा सोचल मीडिया पर कैसे कदम रखी हैं में काफी परेशाहा रहती थी क्योंकि घर में पढ़े पढ़े अखेले मन भी नहीं लगता था तो दो बच्चे के बाद दूसरे सादी के बाद दो बच्चे भी हो गए तो सोचा मेरा भाई था उसने बताया ता ताउ का लड़का के आरती ऐसा कर तू के बहुत सारे पैसे सब्सक्राइबर होंगे जब हमने स्टार्टिंग की तो पता नहीं था कि हम चल भी जाएंगे आगे वीडियो चलेंगे या नहीं चलेंगे काफी लोग बोलते हैं कुछ भी नहीं होता है बे मतलब का अपना टाइम पैस कर रही है तो डाला वीडियो लेकिन उस पर अच्छे भी हुआ है कि किस्मत को आगे यहां लाना था तो मुझे ज्यादा परिसानी नहीं हुई वीडियो डाली और रातो रात बीस मिलिय सब्सक्राइब करते हैं यहां गुंगट में रहती है और अपना घर का खेट का काम बैस का काम यहीं करती है बाहर सोचल मीडिया का तो पता ही नहीं क्या चड़ रहा है आज वो लोग देखते हैं आपके आस पडोस के पडोसी लोग तो आपसे मोटिवेट होकर वोग भी ब मंपापा क्या बोलते हैं जब जाती है तो मंपापा बोलते कुछ नहीं है बस रोते हैं खुषी के मारे उनकी बोली आज तक नहीं सुनी मैंने बस रोते हैं वो खुशी से रोते हैं क्योंकि इतना कुछ जेला आज हैं मुकाम पर आ गए बोलते हैं हमारी बेटी का जिंदगी बरबात तो हुआ लेकिन अब समल गया इस वफर में मामा का भी काफी हाँते हैं क्योंकि हम गुजरात गये थे तो मामा ने बताया था जिंदगी जीने का तरीका कि जिन्दगी ऐसे नहीं जी जाती है उन्होंने इतना समझाया हम 6-7 मेने रहे थे वहां इतना समझाया कि हम वहां से बदल के आ गई पूरे बदल गए यहां से जो गए थे वो नहीं रहे बस यहीं सी के अपना ही मतलब रखो किसी के बारे कुछ मसोचो जो करना है अपना करो